अस्सलाम वालेकुम, welcome back to channel. Hope आप लोग खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में हम लोग बात करेंगे क्या प्रॉब्लम आ रहा है यूएई के विजिट वीज़ा में, जिसे आप टूरिस्ट वीज़ा भी कहते हैं। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को आखिरी तक देखिए। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अब चलते हैं टॉपिक की तरफ। क्या प्रॉब्लम आ रही है यूएई के विजिट वीज़ा में? क्या UAE visit visa close कर रहा है? देखिए, UAE visit visa issue करता है और यूएई में बहुत एमिरेट्स है, पर प्लेस ऑफ इशू जो होता है वो अलग-अलग होता है। दुबई का अलग, अबू धाबी का अलग, शारजा का अलग, अजमान का अलग, हर एक एमिरेट्स का अलग-अलग है। हर नेशनैलिटीज़ के लिए प्रॉब्लम आ रही है। जो अबू धाबी, शारजा, अजमान का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं वो मोस्टली रिजेक्ट हो जा रहा है या फिर अंडर प्रोसेसिंग शो कर रहा है। अबू धाबी में कोई भी वीज़ा नहीं आ रहा है, चाहे वो एक महीने का हो या फिर दो महीने का हो, वहाँ वीज़ा निकल ही रहा नहीं है, विजिट वीज़ा। शारजा में एक महीने का वीज़ा आपको ईज़िली मिल जा रहा है, पर दो महीने का वीज़ा में प्रॉब्लम आ रही है। जेन्युइन एजेंट आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं करेंगे दो महीने का, कि उनको पता होता है कि अभी दो महीने वाले वीज़ा में बहुत प्रॉब्लम आ रही है। हाँ, अगर आप एक महीने वाला करवाना चाह रहे हैं तो आराम से हो जाएगा। अगर किसी एजेंट को पैसे से मतलब है तो वो ले लेंगे, वो आपको दौड़ाएंगे और लास्ट में बोलेंगे कि रिजेक्ट हो गया है। तो इसलिए आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, दो महीने का वीज़ा नहीं आ रहा है, चाहे वो अबू धाबी हो, शारजा हो या फिर अजमान हो। दुबई में एक महीने का वीज़ा आराम से मिल जा रहा है, पर दो महीने में प्रॉब्लम हो रही है। हर एक एमिरेट में दो महीने का विजिट वीज़ा में प्रॉब्लम हो रहा है, रिजेक्ट हो जा रहा है। अबू धाबी में तो विजिट वीज़ा इशू हो ही नहीं रहा है। तो आप अपने एजेंट को बोलिएगा कि विजिट वीज़ा इशू दुबई से करवाने, कोई और एमिरेट से नहीं। ये थी डिटेल, होप आप सबको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब मुझे दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।